एक कहावत है practice makes a man perfect और हम लोग इसका मतलब समझते हैं कि हमें कुछ ऐसा काम करना चाहिए जिससे कि हम उसमें perfect हो सकें हमें वो positive चीज़े करनी चाहिए बार-बार करनी चाहिए जिससे कि हम उसमें perfect हो सकें सफल हो सकें लेकिन इसका एक ओलट भी होता है जब आप positive चीज़े नहीं कर रहे होते हो ना practice तो आप automatically negative practice कर रहे हो मतलब कि अगर आप अपने skills पर काम नहीं कर रहे हो तो आप काम कर रहे हो अपने आपको degrade करने के लिए अगर आप कुछ नया knowledge नहीं लेने के लिए practice कर रहे हो तो आप काम कर रहे हो आपको जो आता है उसे बूलने के लिए तो practice तो हो रही है अब ये आपके ऊपर depend करता है कि आप उसे positive practice में लेके जाते हैं या कुछ ना करके negative practice में लेके जाते हैं परफेक्ट तो आप को ही जाओगे या तो जो skill आप सीखना चाहते हो उसमें और या फिर जो आपको आता है उसे बूलने में परफेक्ट तो आप बनोगे अब choice आपकी है कि आप कौन सा वाला चूस करते हो सोचिएगा